दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले पता चले और आप वो वीडियो सबसे पहले देख सको। दोस्तों आप में से किसी ने मेरे एक वीडियो में कमेंट किया था कि make a video on mobile games like G T A five, तो बस ये आ गया ये वीडियो। तो यस नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोनिल, आप देख रहे हो Tech MS और आज के वीडियो में हम क्या करने वाले हैं वो तो आप ऑलरेडी जान चुके हो। तो बस अब टाइम की वेस्ट करते हैं, चलिए जल्दी से आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि मैं आप जितनी भी गेम्स बताऊंगा आज के वीडियो में वो सब की सब आपको Play Store पे भी मिल जाएंगी और सबके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूं, तो आप वहां से भी डायरेक्टली उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी जो आज के लिस्ट में सबसे पहली गेम है वो है Gangster New Orleans. अब दोस्तों ये वाली जो गेम है ये गेम लॉफ्ट ने बनाई है। गेम लॉफ्ट एक काफ़ी पॉपुलर कंपनी है जो बहुत सारी अच्छी अच्छी गेम्स बनाती है, तो वही कंपनी ने ये गेम बनाई है और इसके अंदर आपको एक बहुत ही बड़ा मैप देखने को मिल जाता है जहाँ पर आप चाहो तो फ्रीली घूम भी सकते हो या फिर अगर आपको मिशंस करना है तो मिशंस भी आपको इसके अंदर करने के लिए मिल जाते हैं। तो नॉर्मली gta खेलने वाले ना दो तरह के लोग होते हैं, एक जो मिशंस वगैरह करते हैं, दूसरे जो नॉर्मली कहीं भी, भी ऐसे घूमते रहते हैं। तो अगर आप दोनों में से कोई भी टाइप के पर्सन हो आप ये गेम खेल सकते हो, क्योंकि जैसे मैंने कहा इसमें आप दोनों चीज़ें कर सकते हो। तो ये ये काफ़ी बढ़िया गेम है और इसके अगर मैं आपको साइज़ बताऊँ तो वो है नाइन फिफ्टी एम बीज या फिर आप ऑलमोस्ट वन जी बी पकड़ लो। तो हाँ, ये साइज़ के लिए इसके ग्राफिक काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे आप अभी जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो ये ये वाली गेम आप ज़रूर ट्राई करना, काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी आपको। इसके बाद बढ़ते हैं हमारी सेकंड गेम की तरफ जो कि है गैंगस्टर वेगस। अब दोस्तों ये वाली गेम भी गेम लॉफ्ट ने ही बनाई है, मतलब इसके पहले जो हमने गेम की बात की वही सेम कंपनी ने ये गैंगस्टर वेगस गेम भी बनाई है। और देखने से शायद आपको इसके पहले वाली गेम और ये गैंगस्टर वेगस गेम दोनों एकदम सिमिलर लगे, लेकिन दोनों सिमिलर नहीं है बिकॉज दोनों का मैप अलग है, इसके अलावा दोनों के सारे मिशंस अलग है और इसके अलावा भी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो दोनों ही गेम्स में आपको अलग अलग देखने को मिलती है। और ये मतलब ऐसा ही समझो कि आप gta 4 से gta 5 कैसे के गेम पूरी अलग होती है, मैप भी पूरा अलग होता है, लेकिन खेलने का तरीका वही होता है। तो वैसे ही ये भी है Gangster New Orleans और गैंगस्टर वेगस के बीच में। और ये दोनों ही गेम्स के graphics मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। और इवन दोस्तों ये दोनों ही जो गेम्स है उसमें आप जो मिशंस वगैरह देखोगे वो आपको थोड़ा डिफरेंट तरीके से करने होते हैं और नॉर्मली जो स्टोरी लाइन जो है, गेम प्ले जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से काम करता है कंपेयर टू जो ओरिजिनल gta games होती हैं उससे। तो हाँ, आपको थोड़ा डिफरेंट एक्सपीरियंस मिलेगा अगर आप ये Gangster New Orleans या फिर गैंगस्टर वेगस गेम को खेलते हो तो। तो इन दोनों गेम्स को ज़रूर ट्राई करना, दोनों ही काफ़ी बढ़िया गेम्स है। इसके बाद बढ़ते हैं हमारी थर्ड गेम की तरफ जो कि है भाई द गैंगस्टर। अब आपको भाई द गैंगस्टर नाम में ही भाई है तो आपको शायद समझ गया होगा कि ये एक इंडियन गेम होगी। तो ये एग्जैक्टली ये एक इंडियन गेम ही है, Indian version of GTA आप कह सकते हो, बिकॉज इसमें सारी जैसे gta में जो सब चीज़ें होती है वही सब चीज़ें हैं। आप चाहो तो फ्रीली सिटी में कहीं पे भी घूम सकते हो या फिर आप मिशंस भी कर सकते हो। येस, आपको इसमें मिशंस भी देखने को मिलते हैं। और बाय द वे इसकी साइज़ अगर मैं आपको बताऊँ तो वो है अराउंड हंड्रेड एम बीज।
तो काफ़ी छोटी सी गेम है और ये गेम की साइज़ के हिसाब से इसके graphics ठीक ठाक से है, इतने ज़्यादा अच्छे नहीं है। इवन ये गेम के अंदर मिशंस भी इतने ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत ही है। और इवन दोस्तों यहाँ पे इस गेम के अंदर आपको ज़्यादा कोई मतलब डिटेलिंग भी नहीं देखने को मिलती है graphics के अंदर। तो हाँ, वैसे ये देखने जाओ तो गेम इतनी अच्छी नहीं है, बट क्योंकि इसमें एक इंडियन थीम आपको देखने को मिलती है इसलिए मुझे ये गेम अच्छी लगी। मतलब आप कहीं पे भी जाओ तो आपको इंडियन व्हीकल्स दिखेंगे गेम के अंदर, जैसे कि ऑटो रिक्शा है और बाकी इंडियन व्हीकल्स है। इवन दोस्तों इस गेम के अंदर आपको जो एनपीसी होते हैं, मतलब जो नॉर्मली सिटी में लोग घूमते रहते हैं, उनसे अगर आप टकराते हो तो वो मतलब हिंदी में बोलेंगे कि भाई क्या कर रहा है, दिखाई नहीं देता क्या, हट जाए यहाँ से, मतलब ऐसे हिंदी में वो लोग बोलेंगे। अगर आप उनको मार भी देते हो तो वो भी वो हिंदी में बोलेंगे कि अरे यार मार डाला, मतलब ऐसे ही कुछ सारे हिंदी डायलॉग्स आपको एक गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। और इसी वजह से मुझे लगा कि ये गेम मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। थोड़ी सी काइंड ऑफ फनी गेम है, आपको मतलब इंडियन थीम देखने को मिलेगी, आपको ऐसा लगेगा कि gta ही गेम आप खेल रहे हो लेकिन इंडिया के अंदर। तो ये इसी वजह से मैंने इस गेम को इंक्लूड किया। बाकी graphics के मामले में या स्टोरी लाइन या ऐसी बाकी जो भी चीज़ें होती हैं उसके मामले में इतनी भी ज़्यादा अच्छी गेम नहीं है, बट इंडियन थीम है, इसके लिए मुझे ये गेम को लगा कि मैं इसको इस लिस्ट में इंक्लूड कर सकता हूँ। तो ये गेम भी ज़रूर ट्राई करना, आपको थोड़ा सा अलग एक्सपीरियंस मिलेगा और थोड़ा सा मज़ा भी आएगा, फन भी होगा। और इसके बाद बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट गेम की तरफ जिसका नाम है लॉस एंजलिस क्राइम्स। अब दोस्तों ये वाली जो गेम है इसकी साइज़ है अराउंड कुछ थ्री हंड्रेड एम बी के आसपास। तो ये वाली गेम इस साइज़ के हिसाब से इसके graphics मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे। और वैसे इस गेम की कुछ अच्छी चीज़ें भी है, कुछ बुरी चीज़ें भी है। तो मैं पहले बुरी चीज़ों के बारे में आपको बताता हूँ। तो वो है कि एक तो आप जब इस गेम को खेलते हो तो आपको कोई मैप नहीं देखने को मिलता, जैसे बाकी नॉर्मल gta games में मिलता है वैसा कोई मैप आपको नहीं देखने को मिलता। तो इसीलिए आप ये चेक नहीं कर सकते कि भाई मैप कितना बड़ा है और आप सिटी के कौन से एरिया में हो। तो ये एक इसका डाउन साइड है। दूसरा डाउन साइड ये भी है कि इसमें आपको नॉर्मली सिटी के रास्तों में इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ या फिर इतने ज़्यादा एनपीसी वगैरह देखने को नहीं मिलते हैं। तो बहुत मतलब अनरियलिस्टिक लगता है, एकदम खाली खाली पूरा सब जगह सब सड़क वगैरह लगती है, तो थोड़ा अनरियलिस्टिक लगती है गेम। लेकिन यार दूसरी तरफ इसकी अगर अच्छी चीज़ों की बात करें तो उसमें से कुछ छोटी मोटी चीज़ें, जैसे कि आपको इसके अंदर फ़ोन भी देखने को मिल जाता है, जैसे हमें GTA 5 में देखने को मिलता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बाकी इसके अलावा इसकी जो सबसे मेन अच्छी चीज़ मुझे लगी वो ये कि आपको इसके अंदर खुद से कस्टम सिटी बनाने का भी ऑप्शन मिलता है। मतलब यस, आपको जैसी अपनी सिटी बनानी है आप वैसे बना सकते हो, कहाँ पे रोड होगा, कहाँ पे बिल्डिंग होगी, कहाँ पे पेड़ होंगे, वो सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको जैसे बनाना है आप बना सकते हो और फिर आप उसके अंदर खेल सकते हो। तो ये एक यूनिक चीज़ है, आपको नॉर्मली बाकी कोई ऐसी open world games में जल्दी से मिलता नहीं है, लेकिन ये गेम में मुझे मिला, तो इसी वजह से मैंने सोचा कि इसको मैं इस लिस्ट के अंदर इंक्लूड करता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही यूनिक लगा मुझे। और साथ में आपको ये गेम को ऑनलाइन खेलने का भी ऑप्शन मिल जाता है, बाकी जो भी ऑनलाइन खेले होंगे उन प्लेयर्स के साथ में। हालांकि यहाँ पे कोई प्रॉपर स्टोरी लाइन मिशन नहीं है। तो अभी मैंने जैसे कुछ देर पहले कहा था कि दो तरह के gta प्लेयर्स होते हैं, तो उनमें से जो मिशन करने वाले प्लेयर्स हैं उनको शायद ये गेम अच्छी ना लगे, बिकॉज इसमें कोई भी आपको मिशन मतलब मेन स्टोरी लाइन मिशन जैसे gta में होता है वैसे कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन स्टिल अगर आपको ये गेम को ट्राई करना है तो मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ज़रूर से ट्राई करना। और इसके बाद बढ़ते हैं हम हमारी लास्ट गेम या फिर मैं कहूँ लास्ट गेम्स की तरफ, जो कि है other gta games. मतलब other gta game से मेरा मतलब है कि बाकी जितनी भी ऑफिशियल जो ओरिजिनल gta games हैं जो हमें मोबाइल में मिलती है, जैसे कि GTA Vice City है, gta San Andreas है, GTA Liberty City Stories और बाकी जितनी भी मोबाइल के अंदर gta games अवेलेबल है वो सब आप खेल सकते हो। बिकॉज ठीक है, चलो माना कि ये गेम्स काफ़ी पुरानी है, GTA Vice City, GTA San Andreas वो दोनों गेम्स तो पंद्रह साल से भी ज़्यादा पुरानी है, लेकिन देखो वो गेम पीसी के लिए इतनी पुरानी है, मतलब अगर आप पीसी या कंसोल की जो आजकल की गेम्स है उनसे कंपेयर करो तो डेफिनेटली आपको पुरानी लगेंगी, लेकिन अगर आप आजकल की जो Mobile Games अवेलेबल है उनसे आप कंपेयर करो तो ये इतनी पुरानी नहीं लगेंगी। बिकॉज आजकल की लेटेस्ट जो Mobile Games है उनके भी कुछ ही गेम्स ऐसी है जिसके graphics इतने अच्छे हैं जितने कि ये सैन एंड्रियास और वाइस सिटी के हैं। तो हाँ, ये भले ही पंद्रह साल पुरानी गेम्स है, लेकिन Mobile Games के नज़रिए से आप देखो तो ये आज भी एकदम लेटेस्ट गेम्स लगती हैं। तो इसीलिए अगर आप इनको आज भी दो हज़ार बीस में भी खेलते हो तो भी आपको ये काफ़ी अच्छी लगेंगी गेम्स, क्योंकि इनका जो वर्ल्ड है यानी कि जो मैप है वो काफ़ी बड़ा है। स्पेशली GTA San Andreas का तो बहुत ज़्यादा बड़ा मैप है और साथ में आपको यहाँ पे बहुत सारे मिशंस भी देखने को मिल जाते हैं और, और भी बहुत सारी चीज़ें आप इस गेम के अंदर कर सकते हो। तो ये इसी वजह से ये गेम आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी डेफिनेटली। अगर आप पहले इनको पीसी में खेलते थे तो आप इसको वापस अपने फ़ोन में खेलो, आपको थोड़ा नॉस्टैल्जिक फील होगा। या फिर अगर आपने इसके पहले कभी भी ये गेम्स को ट्राई आउट नहीं किया तो अब खेलो, आपको डेफिनेटली मज़ा आएगा अगर आपको gta जैसी गेम्स पसंद है तो। इनफैक्ट मैं तो ये कहूँगा कि अगर आपको open-world games पसंद है तो अभी के लिए यही सबसे बेस्ट ऑप्शन है, जो कि gta की सारी ओरिजिनल गेम्स है वही सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए अगर आपको ओपन वर्ल्ड गेम खेलनी है तो। तो इसलिए इनको आप ज़रूर चेकआउट करना। और बस अभी इसी के साथ हमारा आज का वीडियो खत्म होता है। और अब आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि जितनी भी मोबाइल के अंदर gta games अवेलेबल हैं आपको उनमें से कौन सी गेम सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। मुझे तो यार पर्सनली GTA San Andreas बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बिकॉज मैं इसको पहले अपने पीसी में भी खेलता था और अब मैं इसको अपने फ़ोन में भी खेलता हूँ। तो GTA San Andreas ही मेरी सबसे फेवरेट गेम है। और बस अब यहाँ तक वीडियो देखा है तो भाई इसको लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना जो कि gta games खेलते हैं, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, मुझे इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर देना। और बस यही के इसी के साथ हमारा आज का वीडियो खत्म होता है। मैं मिलता हूँ आप सबको बहुत जल्द ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग टेक वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।